हेलो आप इस वीडियो माने बात करने वाले एक नए कोश। सब्सक्राइब गला हम यहां अला एक से करने कोश्छन ऑगाछ जी स सकते हैं मरे कोडिशंग के के एकोर्टिंग हमे ऊपकना हूँ थक इंतके हो एक यूट करना है गुए थnon statement consider the following statement for signal XM signal ठीक है डिस्की टाइम सिगनल पहला statement XM is real and even signal XM real और even जब भी हम देखते हैं न तो हमारा काम ही बन जाता है तो समझ लो ठीक है इस बार रियल कह दिया और even भी कह दिया तो देखेंगे क्या यह help करेगा हमारी ठीक है यह रिखा है पिजलो पिए टेंट धे रखा एन फोर्यस स्रीज कोपिशेंट अगर इस सी कई ठीक है एक हमारा इवन होता तो उसका फोर्यस स्रीस कोपेशेंट थी के डी कोपिशेंट पर आज पहले बार कि पहली बार ऑद देखा पर दूसरी लाइन मा काम आ गई ठीक है यहां पर देखा C11 जो है C11 यानि वह जो कोपिशेंट है उसकी वैल्यू दे रखिए हमें 5 और एक चीज़ दे रखी है 1 by 10 and equals to 0 to 9 mode of xn का square जब भी mode of xn का square देखते हैं तो हमें क्या याद आता पार्चेवल थोरम ठीक है पार्चेवल थोरम में ही होता आई है यानि यह क्या बता रहा होगा उसकी पावर हमें पावर दे रखिए उस सिगनल की ठीक है कि इतनी 50 आ रही है अब इस एकसे पार्चेवल ठीक है थो हम जो हमारा सिगनल है एकोस्त बियदी प्लस एक ताइप का है तो हमें डूक्ष यानि एकस्न जो होगा हमारा कोसाइन फंक्शन है अगर कोसाइन फंक्शन है तो यह में प्रॉफिशंट है उनकी वैल्यव बता नहीं तो पहले पॉइंट हमारे काम आया उससे हमें सी के पता चला वो रियल और एवन होगा ठीक है होगा में लेखो देखो सी एलेवन भाफ में और यह देखा पार्सेवर थोरह ऑन या इससी सिगनल की यह पावर है कुछ सा मिलता है हमें पirapance सी के जो होता है सी के माइन खे टिक है सीनल के साव यह है यह यह कंडिशन सब के लिए तो सी एन जो होगा वह किसरा लोजागा c11 equals to c11 minus n n की value 10 यानि जो c11 है c11 है वो किसके equal है c1 के ठीक है तो यहां से हमें क्या पता चला c1 की value होगी वो कितने होगी 5 होगी ठीक है लेकिन ck तो हमारा उसने बता हुआ है हमने condition पढ़कर देखा हमें कैसे पता चला ck तो real और even ck is real and even अगर real and even होता क्या होता है सिगनल का जैसा वो left side में होता है इसा ही right side में होता है ठीक है तो c इसका मतलब क्या होगा real and even का मतलब ck equals to c minus k होगा न होगा तो इसका मतलब अगर मैं कि यह की जगे 1 लगा दूँ तो c1 जो होगा वो किसके को लागा c minus 1 तो हमें दो कोपिशेंट पता चले और c1 और c minus 1 जो कि 5 है अगर मैं दिखाऊं c के real और even है ठीक है अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा समझो इसको देखो यहाँ पर मैंने हर वीडियो में सिखाया वैसे अगर कोई चीज वैसे होती है periodic होती है तो हमारे पाथ छूट होती है उसमें बहुत ज़ाद है कैसी छूट? कि हम कहीं से भी उसे start कर सकते है ठीक है के कश्टू कहीं से भी start कर लो बहुत आंसर सेम देना ठीक है पीरियोडिक है तो उसमें अपनी मर्ची कहीं से भी start कर लो हमें सी माइनस वन पर मिली वैल्यू कितनी फाइब जीरो पर भी नहीं पता ठीक है वन पर पता है और कहां तक यह जाएगा अगर मैं माइनस वन से start कर रहा हूं पिरिएट मुझे दस तक ही जाना पड़ेगा ठीक है मतलब दस सेंपल चाहिए मेरे उसमें सिंगनल में तो मेरे दस सेंपल कहां पर आके मिलेंगे आठ पर आके ठीक है चार पात छे साथ आठ वैसे ऐसे इस पीरिट के बाद आगे छी रिपीट हो रहे होगी मैंने एक पीरिट ले लिया ठीक है मतलब के क्वेश्टू यह कितना है ठीक है तो मुझे दस सेंपल मिल रहे है आगे देखो यहां पर एक एक दो तीन चार पात छे साथ आठ नो दस सेंपल होगे के की वैले होगे 10 मैं मानिस वन से स्टार्ट कर रहा हूं यहां पर देखो पारसवल थोर्म क्या कहती है फार्संवल थोरम जो होती है क्या कहती है कि हम जो पावर निकाल सकते हैं कि किसी भी सिगनल की अगर हम्हें गई हमें एक अ हमन्हें ले दिया पूरे पीड़ेड पर, ठीक है पूरे period पे मैं बात कर रहा हूँ, मैंने ऐसी करके सिखाया, मैंने ये नहीं सिखाया कि कहां से start करना हमीचा, ठीक है आपने अगर मेरे वीडियो देखें तो, N को कहीं से भी start कर सकते हैं, पूरे period में, जहां से वो period है, वो किस के equal होता है, पूरे KK, ठीक है, है चेए किसी कंए कि नहीं है और फिर मिद बापल नंग्वा दिना है हुनं पर अ मੇं तो हाझ स्टशी सांधर यहां पता लगा राइए हमारे काम कीनिया वैसे कि इस तरहा किपने नहीं यहां पर कितना दे रखाई थैन को इसने 0 से start किया हमें पता n-1 तक जाते हैं इसी वह से लिखा है धना n-1 तक जाते है जितना वह लाश्ट होता उससे एक कम तक यानि 9 तक इस टाइब से लिखा वह 9 ठीक है इसमें confused नहीं होना आप के को मैं आपना अं-1 से शुरू करना अश्रा तक लिए रहा हूं ठीक है जो xn का प्रीड अब cambiar होता है वह si Travis a अपनी मुद्ध कहीं से तो झाल सकते इसमें और गीड़ कर लिए तो यहां पर करना है तो इसमें – 1 Kai Ski कर रहें आठ तक ठीक है तो यहां पर कितना होगे हम मोड़ ओफ सी के का स्कॉर ठीक है इस साइट को देखो इसकी जो हमें वैलू दे रहे हैं पहले पूरी कितनी दे रहे हैं पहले उसको लिखो 50 अगर मैं इसको ओपन करता हूं तो मुझे किस टाइप के मिलेगा देखो यहा स्कॉर सी ओस मॉड़ फॉर का स्कवार फाइप का स्कॉार शिक डिसक्र खाल रख 13उन का इसकॉर सेंक का स्कॉर और अटका स्कॉरी कद्व फिफ्टी हमें कुछ दे रखे हैं मै दे नख सेंसे लके हैं तो 5 आईसक्ति बाकि को को अब है एज एस दीप यहक है देखते है चौछ स iPhone कीभी come Exam बाकि को अशही क्सक्ण है in और और 45 का मुझेल का स्कौवाइब सुफजा सुफफजा 카메ई एजो कई स्कौर ऑफ स्कौर गास गवतारो स्यु twin Stacy का स्कवार्थ सियुव सेवन का स्कवार्थ स्यु अइट का स्कॉार्थ प्रक्रेगर कंशा थीद्धिंट को देखते ले गाया तो यह जी बचा तो स्यू फबीदर हाठ आट पॉअट्व ।च मात थीदरist ऑस थ्क्वार्थ सीओ पॉर का स्कॉार सीओं थॉसक्त का स्कॉार सीओं का स्कॉार। एड करने पर मिलता है छ फ़्फ मिलता है तो आगर मैं इसमें से कोई November अगर मैं एक साथ बाइस को correcton Correct व्हों पॉसेफिफ बन जाता पॉसेटिफ बन जाता जरो नहीं होना चाहिए थीक है पहली बात मानते हो मेरी अगर positive नहीं होना चाहिए तो ऐसे क्या हो सकते कि इन सब की वैल्यू के यह जीरो दे दें सब को अगर मैं जीरो रख दू केवल सी जीरो सी टू यह सारे के सारे जीरो जाए तो मुझे जीरो मिल जाएगा इसके अलाबा कोई भी दुनिया का एक नंबर ले ले लेना हमें जीरो आंसर नहीं देगा अब ऐसे कुछ सोच नहीं है कि ठीक है ऐसा भी किसी के मन में ख्याला सकता कि कि हम सी 3-12 ले रहते हैं और सी 4 ले रहते है कितना कोई सोचेंगे कि ऐसे करें गरें आगर ऐसे हमें पता चला कि c0 b c2 b c3 b c4 c5 c6 c7 c8 सब क्या होने वाले जीरो के एको लाने वाले ठीक है तो यहां पर यह पता चला हमें यह सारे के सारे क्या हो गए जीरो हो गए अगर हमें c के मिल जाए over period तो हम action बना सकते हैं तो action जो होता है हमारा होता है होता है यहां से हैं यहां पर होता है ck e की पावर जे 2 पाई बाई एन के एन ठीक है और हिया पर जो हमारा कि यहां पर यह यह थे क्या होता ओवर पीरिड ठीक है over period लगा दो यहां पर एक्सेन कहां से start करना से लेकर आणा 8 तक तो सी ओफ माइनस वन एकी पावर जेट तूपई वाई एंड की जगे जगे 10 के की जगे माइन सूपन एंड ऐस सी ओफ जिडू एकी पावजेट टूपई बाई टैन जीरो एंड राइट सी ओवफ 2N आगे देखो ऐसी सी ओफ थ्री एकी पावर जे टूपाइब आइट टेरी एन सी फॉर एकी पावर जे टूपाइब आइटेन या पाएगा फॉर ठीक है एन और सी फाइब एकी पावर यह सीधर सीधर लिखते चले आना तेन यहां पर आएगा 10 यहां पर 5 सी 6mm पार 1ध की पार जे टूपाइब बाइ और तैन यहां पर 6 एटकी अब यहां परिखो। हमारे पास केवल तो है मिल रही थी c-1 और c1 पर फीप यह नमबर मिल रहा है बागी की सब 0 c0 भी सिटी यह निकाल चुके हैं यहाँ पर मैं यहां जब इसमें लगाऊ हूँ सब 0 ने वाले यह वारला 0 यह 0 यह 0 यह 15 ठीक है यह सब 0 नहीं नहीं मंगते हो इसलोetts सोरी तो हमें xn कितना गया c-1 c-1 यानि कितना हमारा 5 e की पावर j इसको 2 से कैंसल कर दो 5 माइनस वाहर लिख लिए और 5 e की पावर यहां पर c1 के लिए लिख रहा हूं में ठीक है यह यह नहीं कैंसल हुआ था यहां पर हो गया कितना यहां तक बात समझा रही है 5 को मल ले लूँ तो कितना बचेगा इस वाले टर्म को पहले लिख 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 लिए 5 by यह क्या करता हूं दो का मल्टिप्लाइ कर लो कर लो को साइं फंक्ष्ấn ठीक्या तो एक से नवरावर कितना अगया तैन कोश पाइब आप 5 n ठीक है अब हमारा फंक्षिन है उससे कंपेर करो A कोस B n प्लस C का इससे कंपेर करके लिखो यहां से A कोस B n प्लस C तो यहांस चाहिके मिला यह हो गए A की वैलू यानि A की वैलू आगई 10 10 के साथ क्या है हमारा बी यानी जी की वैलू कितने आ गए और यहां पे कुछ नहीं है तो मैं जीरू लेख सकता हूं एड़ टो पीडल की यह जीरू आगए ठीक है तो ए भी की तिरो की की वैलू आ चुका एक वैलू 10 ब की वैलू 5 2 और c की वैलू 0 ठीक है इस तइस था इस को समझ आया होगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही नेक्स वीडियो में इसी टाइप का89 कोशन करेंगे है ऐसा असला कोशन है इस वीडियो में मिलते हैं